वेज बिर्यानी ओर उसके लिए हमें चाहिए जरी मैने सारी सब्रें लडिं यह यह विंस शिल्भा मेश्ज गाजर ज़िए दो से तीन लिए इसको मैंने स्लाइस कर लिया और ये घुर और बाकिया आपकी जो इच्छा आप सब्जी हो चार डालनाज कूंटिटी आप अपने प्रमिश, दालचीनी, तेजबता, जीरा, और लोग, और मोटी लाइची उसके साथ हमने सबसे पहले हमें क्या करना है चावल लेने हैं जो हमने हम सारे मसाले ये खड़े सिर्फ थोड़ा निकाले हैं मैंने ये मैं डालो भी थोड़ा जीरा, दो से तीन लोग, मोटी लाइची थोड़ी सी, एक तेजबता, चार से पांच कालिमेट, और ये चोटे-चोटे ये दो टूपडे जाल चीनीगी मैं इनको और इसमें मैं एक चम ये फड्लिया अपानी तो मैं दाल दी कंटे शवराइक, तिन लोग, वाकल एबने इसकी चावल दागए है अब मैं ओमनुम फ्राप नमक डाला नुल में दिसाउत कि थोड़ा सा तेस्ट करते हैं कि महीं दॉटर देगा नमख करते हमें आपटीप करते हैं प्याज फ्राई कर लोगी अगर हो जाए तो पहले में थोड़े से प्याज जो मैंने लिये हैं आदे प्याज में डाल के डीप फ्राई करके निकाल लोगी थोड़ा सा अच्छे से रोस्ट करके होगा है एक कर दोडो हो जाएक कर दोस्के स्थस्ट करिंस एक दोड़ जोगाईचिक गज नहुदागि करें प्क ध्याज जुज़ कि खूंख कर दो कि अझाएक कर दो याज़े से धोगी गे डाल के लोगफे हैं दूखने लिदा तो गपे अधाओशक अनाहिक कि अब लाग हो रहे हैं तो यह अब लाग हो रहे हैं और हमें इसके साथ 2-3 इंग्रिट और जाई होंगे यह मैंने एक बाउल दही लिया है और यह 8-10 मैंने पुलीना पती लिए और धनिया पती लिए उपर से डेपरेट करने लिए प्रेंस तो अभी यह लाग हो जाएगा निकाल लेंगे प्याज के तो अब यह लाग हुए प्रेंस को निकाल लेके हैं आप इसमें प्रेंस सबसे पहले हम यह मैं मसाले डालूंगी जो मैंने बाटी दाते हैं मसाले थी प्रस प्यार कोई है तो थोड़ा सा इसको सोते होने लेगे हैं और यह थोड़ा से गुलाबी होगे हैं मैं जबड़ा दाले होने इसमें Jáeed आपे बमें चीन के इस्तो दोम है चीए भूट़ियर ने के ब कहोओं आपे और जिर फौम मोटब इसको दो मिनट के लिए पकने माइन के तन्या इसमना के बाया बाशी भी दाल देते हैं और ये मैं बाशी भी तज़ियां विछ लिए डाल देती हूं अब इसमें मैं फ्रेंट्स थोड़े मसाले डाल देती हूं धनिया पाउडर थोड़े सी लागमेश आप ना डालना जहें तो ना डालें ये फाफ्टी स्पून में धन्दी डाली है और ये सब्जी और चावल के बोड़ी मैं नमख डालाया थोड़ा थोड़ा मैंने पानी में भी डाला था इसलिए मैं थोड़ा तम डालू ही अब इसको हम ढख देंगे फर्स दो मिनट के लिए ढख देंगे इसको मैंने इसलिए ढखता था कि थोड़ी सी सब्जीया थोड़ी सी गल जाएं अब मैं इसमें दही मैंने जो ली थी इसको मैंने फेट लिया है थोड़ा सा या आप मिक्सी में भी चनपार सकती है इसको फिर में फाप दही हम इसमें डाल देंगे और इसको फिर से दो से टीम मीनट के लिए ऐसे ऑपन ली इसको हम पकने देंगे मैं थोड़ा सा पानी डाल दूंगी एक कप जितना और इसको अभी 2 मिनट के लिए इसको वाय लोने दूंगी सब्जीयों को अब यह हो गया फेंड्स दिखें इतना हमें पानी इसके दना रखना है इसको हमें गैस ओफ कर दिया अब हम चावल और वह यह सब्जी को असेंबल करेंगे कड़ाई में आप कुकर में भी कर सकते हैं काम नीचे ग्रीस कीजिए रिफाइंड से या गीस से जिससे भी आप रिफाइंड करना चाहते हैं ग्रीस इसमें हम चावल की एक लेयर डालेंगे और इसमें हम यह सब्जी डालेंगे खोड़ा सा पाई इसलिए छोड़ना है ताकि इसकी भाप में यह सब्जीयां पक सके आधी हम अभी इसमें डाल देंगे आधी फिर दूसरी लेयर में डालेंगे अब इसमें बीच में यह दो से तीन पुदीना पती डालेंगे तोड़ दिया है मैंने इसको रफली और थोड़े से प्यास डाल देंगे जो मैंने फ्राई करके निकाले थे अब इसमें फिर चावल के लिए लगाएंगे फैस थोड़ा सा मैंस में यह इतने सी घी भी डाल दूंगे बीच में एक चमस्च फिर आप सबजी डाल दूंगे इसमें यह मैं इसके सब्जी डाल दूंगे आप जो सारी सब्जी है अब इसके फिर मैं चावल की लिएर लगा दूंगे कॉल्छ दूंगे झाल दूंगे कॉंगे कॉल झाल कॉल कॉल ये लेयर लगाने के बाद प्रेंस पे प्यास डाल दूंगी, जो मैंने फ्राइ करके रखे हैं, और 2-3 तुदिना पति डाल दूंगी फिर से, और थोड़ा सा धनिया पति भी डाल दूंगी, और आधा चमश गीर डाल दूंगी इसमें, और इसके उपर मैं एक और तड़का लगाऊंगी, तड़सके उपर थोड़ा सा तड़का और लगाऊंगी, राइका, इसके लिए मैं एक रिफाइन डाल रहे हैं, थोड़ा सा, एक टेबू स्पून, और इसमें मैं थोड़े से राइके दाने डालूंगी, और फिर इसमें मैं, जो मेरी आधा कब बाकी की बचीर दही है, वो डालूंगी, यह मैंने इसमें राइ, थोड़ी सी वो तरका लिए है, अब मैं इसमें यह दही डालूंगी, तो बाकी की बाकी की बिलाई है, अब इसमें मैं थोड़ी सी हल्जी, कलर देने के लिए अपनी बिल्यानी को, और यह हाप की श्पूर मैं नमक और डाल रही हूं, और एक मिनट के लिए इसको उबलने लूंगी, यह हो गया, इसको मैं इस पर डाल रहूंगी, और अब मैं इसको कवर करके 10 मिनट के लिए गयस पर रख दूंगी, उसको अब मैं लोफ फ्लेम पर ढखके इसको 10 मिनट के लिए रख दूंगी, बिल्कुल लोफ रख दूंगी, और आप कूकर में बना रहे हैं, तो उसमें आप सीधा विसल भी दलवा सकते हैं, और दूस कर सकते ही नीचे तब रखें बजोगे, आप उसको 10 मिनट के लिए उसको पकने दीजिए और उसके बार उसको निकालेए, अभी मैं इसको 10 मिनट लख दया फिर चेक करते हैं, फैर फिर रहते हैं पर लेंसको बंटकर त्यार है, अपामी बनीत बार गासा है, तो असको मेल् यह बनकर त्यार है फ्रेंज अब इसको हम इसके उपर जर्णिया पती डालकर सर्व करेंगे इसमें फ्रेंज चाबल बस हमको यह ध्यान लगना है कि थोड़ा सा कम पकेवे हो उमने इसको उतार लेना है और अगर ज्यादा पक जाते है तो उसके लिए टिपे पो रहें थोड़ा सा आप उसके ठंडा पानी डाल दी ताकि पोसेसिंग है वह बन दो जाएगी और आपको मेरी रेस्पी अच्छी लगी हो तो लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें मेरा चैनल फ्रेंड थैं